ये पूरा मामला अथाना थरवईक शेतर जिला पर्याग राज का है इसमें बिगत रात करी तो बजे के आज पास हमारी पुलिस टीमों को सुचना मिली थी कि एक बड़ा ही कुख्यात बदमास जो कई तरह की हत्याय करता है बलातकार करता है इस टाइब का ये क्रिमिनल है जो जिनका गैंग रेकी कर रहा है कोई और घटना कर सकता है इसमें तदकाल कारवाई करते हुए हमारी टीमों ने घेरा बंदी किया और इसके दवरान पुख्यात बदमासों से मुठेड हुई जिसमें एक बदमास के पैर में गोली लगी उसके बाद वो गिर पड़ा उसके ब करता है तुराचार भी करता है अब वहार बहुत है वह अतना में बदमास टुरिग पुश्तार ज सामने आई है वह पता चला है कि यह भी हर का रहने वाला है और पछिब डरसी कि बारीन का आनकारी मिली कि पचास हजार जो चार मई से है वान्शित चल रहा था और इस पर इ बताना चाहूंगा कि इसका एक सगा बड़ा भाई नबला खरवार जो पहले ही चार माई को पुलिस मुट्वेड के दोरान गिरफ्तार करके जेल भेजा गया था उसके कारवाई की गई थी उसी का एसगा भाई है इसका एक साथी बड़मास गुंदेला और सारंगी खरवार अंधेरे का फायदा उठा कर भाग निकला है जिसकी तलास में हमारी पुलिस टीमों दोरा कॉम्बिंग की जा रही है जल्द ही उसको भी गरफ्तार करेंगे फिलहाल इस पचास थार के इनामियां इंटर स्टेट को ख्यात गैंके बदमास को दाहने पैर में गोली लगी है दवा इलाज के लिए इसको अस्पताल रवाना किया गया है ताकि इसको बचाया जा सके गंभीर रूप के घायल है आगे की कारवाई की जाएगी जो भी और बाते सामने आएंगे और आपको जल्बी जाउगत करा जाएगी